ओम शान्ती, 29 जन्वरी, साकार मुडली, मीठे बच्चे, अभी तुम्हें शान्ती और सुख के टावर में चलना है, इसलिए अपने स्वभाव और करेक्टर को सुधारते जाओ, पुराने को परिवर्तन करो, प्रश्न, दिमाग सदा रिफ्रेश रहे, उसके युक्ति क्या ह उत्तर, बाप चो सुनाते हैं, उसका मन्थन करो, विचार सागर मन्थन करने से, दिमाग सदा रिफ्रेश हो जाता है, जो सदा रिफ्रेश रहते हैं, वह दूसरों की भी सर्विस कर सकते हैं, उनकी बैटरी सदा चार्ज होती रहती है, क्योंकि विचार सागर मन्थन करने स सर्वशक्तिमान बाप के साथ कनेक्शन जूटा रहता है। गीत नैन हिन को राह दिखाओ प्रबू। ओम श्रांती यहां गीत भी मनुश्यों का गाया हुआ है। परंतु अर्थ कुछ भी नहीं जानते। जैसे और प्रार्थना करते हैं। यह भी जैसे एक प्रार्थना है। पर्मात्मा को जानते नहीं। अगर पर्मात्मा को जाने तो सब कुछ जान जाए। सिर्फ पर्मात्मा कह देते हैं। परंतु उनके जीवन का कुछ भी पता नहीं। तो नैन हीन हुए न। तुमको अब ग्यान का तीसरा नेत्र मिला है। इसलिए तुमको त्रीनेत्री कहा जाता है। दुन्या में बल मनुष्य यहा अक्षर कहते हैं त्रीनेत्री, त्रिकाल दर्शी, त्रीमोर्ती, परंतु अर्थ कुछ भी नहीं जानते। जैसे कहते हैं साइन्स और साइलिंस का आपस में क्या संबंध हैं? बल प्रशन पूछते हैं, उत्तर खुद भी नहीं जानते। कहते हैं वर्ल्ड में पीस हो, परंतु वह कब हुई थी? किसने की थी? कुछ भी नहीं जानते। सिर्फ पूछते रहते हैं, तो जरूर कोई जा बनने वाला चाहिए जो बताएं, तुम बच्चों को बाप ने समझाया है, या सब खेल बना हुआ है? टावर ओफ पीस, सुख का टावर, सबका टावर होता है, शांती का टावर है, मूलवतन, जहां हम आत्माई रहती हैं, उसको कहेंगे टावर ओफ साइलिंस, फिर ऐसे कोई मुक से नहीं कहेंगे, कि हम आत्माई का घर मुक्तिधाम है, यह सब बाते बाप ही समझाते हैं, टीचर हो तो ऐसा हो, वह है टावर ओफ नौलेज, तुमको भी शांती और सुख की टावर में ले जाते हैं, यह फिर है टावर ओफ तुख दाम, हर बात में इंसॉ पवित्रता सुख शांती का वर्सा तुमें समय ही पाते हो, बलिहारी इस पुरुशोत्तम संगम युक की है, इनको कल्यान करे युक कहा जाता है, कल्यूक के बाद फिर होता है सत्यूग, वह सुख का टावर है, वह शांती का टावर है, यह दुख का टावर है, यहां अथा दुख है, सब दुख आ कर इकटे हुए हैं, कहते है ना, दुख के पहाड गिरते हैं, जब अर्थक्वे कादी होती है, तो कितना तराही तराही करते हैं, बाप ने समझाया है, बाके टाइम थोड़ा है, बच्चों को याद की यात्रा में टाइम लगता है, बहुत है जो वैसे ही परमात्मा भी हैं, आत्मा को जानते हो ना, वहा लक्की सितारा है, बिल्कुल सुक्ष्म है, इन आखों से नहीं देख सकते हैं, तो यह सब बाते बाप समझाते हैं, ऐसी बातों पर विचार सागर मंधन करने से भी दिमाग रिफ्रेश हो जाता है, कहां भी जाएंगे, तो समझेंगे कि टावर अफ शांती, टावर अफ सुक, टावर अफ पवित्रता है ही, न्यू वर्ल्ट में, पुराने स्वभाव को, कारेक्टर्स को सुधार कर, बाप नई दुन्या का मालिक बनाते हैं, मनुश्य भल गाते हैं, वेद शास्त्र, गीता आदी पढ़ते हैं, परन्तो समझते कुछ भी नहीं है, सीड़ी तो नीचे उतरते ही आते हैं, भल अपने को शास्त्रों की अथोरिटी समझते हैं, परन्तो उनको उतर ना ही है, आत्मा पहले सब की सतुप्रदान होती है, फिर दीरे दीरे बैटरी खलास हो जाती है, इस सम सबकी बैटरी खलास है, अब फिर बैटरी चार्ज होती है, बाप कहते हैं, मनमन भाव, अपने को आत्मा समझो, बाप है, सर्वशक्ति मान, उनको याद करने से तुम्हारे पाप कट जाएंगे, और फिर बैटरी भर जाएगी, तुम अभी फिल कर रहे हो, हमारी बैटरी भर रही है, कोई की नहीं भी भरती है, सुधरने के बदले और ही बिगड जाते है, बाप से प्रतिग्या भी करते है, बाबा, हम कभी विकार में नहीं जाएंगे, आप से तो 21 जन्मों का वर्सत जरूर लेंगे, फिर भी गिर पड़ते हैं, बाप कहते हैं, काम विकार पर जीत पाने से, तुम जगत जीत बनेंगे, फिर अगर विकार में गया तो अकल चट, यह काम महशत्रू है, एक दो को देखने से काम की आग लगती है, बाप कहते हैं, तुम काम चिता पर बैठ, सावरे बन गए हो, अब तुम को गोरा बनाते हैं, यह बाप ही तुम बच्च को समझाते हैं, बढ़ाई से तुम्हारी बुद्धी खुलती है, जाड का वणन भी करते हैं, यहा है कल्प व्रक्ष, मनुष्य स्रिस्टी का वराइटी जाड, उनको उल्टा जाड कहा जाता है, कितने वराइटी धर्म है, इतनी करोडों आत्माओं को अविनाश्य ज्यान का तीसरा नित्र मिला है, विचार करो, कितने धेर आतमाएं हैं, जैसे मचलियों का एक खिलोना होता है, तार पर ऐसे नीचे उतरती हैं, यहाँ भी ऐसे ही हैं, हम भी ट्रामा की रस्सी में बंदे हुए हैं, ऐसे उतरते उतरते, कल्प आकर पूरा हुआ हैं, फिर ह उपर जाते हैं, यह समझ भी बच्चों को अब मिली है, उपर से आत्माई आती है, नमबरवार एड होती जाती है, इस खेल में तुम पाडधारी हो, मुख्य क्रियेटर, डाइरेक्टर, एक्टर होते हैं ना, मुख्य तो है शुबाबा, फिर कौन से एक्टर है, ब्रम्ह, व वालोंने अनेक चित्र बनाए हैं, परन्तु अर्थ का कुछ भी पता नहीं, लाखो वर्ष कह देते हैं, अब आप आकर सारी नौलेज देते हैं, अब तुम समझते हो, सत्योग में यह ज्यान हमको नहीं होगा, जैसे यहां कारोबार चलती है, वैसे वहां पवित्रता, सु आप भी वंडरफुल है, इतनी छोटी बिंदी है, जैसे तुम्हारी आत्मा, ऐसे इनकी आत्मा भी बाप से सारा ज्यान ले रही है, बाबा फिर बड़ा थोड़े ही होगा, वह भी बिंदी है, तुम्हारी आत्मा जो बिंदी है, उनमें सारा ज्यान धारन हो रहा है, यह कल्प के बाद फिर बाप देंगे जैसे रिकार्ड भरा हुआ होता है जो रिपीट होता है न आत्मा में भी सारा पार्ट भरा हुआ है कोई बहुत वंडरफुल बात होती है तो उनको कुदरत कहा जाता है इस अनादी ड्रामा के पार्ट से एक भी छूट नहीं सकता सबको पाड बजा ना ही है यह बड़ी वंडरफुल बाते है जो अच्छी रिपी समझ कर धारन करते है तो खुशी का पारा चड़ता है तुमको कितनी स्कॉलर्शिप मिलती है तो पुरुशार्थ अच्छी रिपी करना चाहिए आप समान बनाना है तुम सब टीचर हो टीचर तुम्हें पढ़ाकर आप समान टीचर बनाते है ऐसे नहीं कि गुरु भी बनना है नहीं तुम टीचर बनते हो क्योंकि राज योग सिखलाते हो फिर तुम चले जाएंगे यह भी तुम समझते हो वो लोग तो जानते नहीं, न सदगती दे सकते हैं, सर्वका सदगती दाता तो एक बाप है ना, लिबरेटर गाइड भी वही है, जब तुम वहां से आते हो, तो बाप गाइड नहीं बन्दा है, बाप गाइड भी अभी बन्दा है, जब तुम घर से आते हो, तो घर को ही अभी तुम भी गाईर हो, पंडे हो, सबको रास्ता बताते हो अज शरीरी भवा, तुम्हारा नाम पंडव सेना भी है शरीर धारी तो है ना, जब अकेले हो, तो सेना नहीं कहेंगे शरीर के साथ, जब माया पर जीत पाते हो, तब तुमको सेना कहते हैं उन्होंने फिर लडाई की बाते लिख दी है, यहां है बेहद की बात वो लोग conference आधी करते हैं, संस्कृत आधी के college खोलते हैं कितना खर्चा करते हैं, खर्चा करते करते, जैसे कि खाली हो पड़े हैं चांदी, सोना, हीरा सब खलास हो गए हैं, फिर तुम्हारे लिए सब कुछ नया निकलेगा, तो तुम बच्चों को चलते फिरते बहुत खुशी होनी चाहिए, बाप को और वर्से को याद करना है, तुम्हारा पार चलता रहता है, कभी बंध होने वाला नहीं है, बाप समझ जाते हैं, तुम अपने जन्मों को नहीं चानते हो, चरासी का हिसाब किताब भी इनको बताते हैं, जो पहले-पहले आते हैं, तुम बच्चों को अथा सुख मिलता है, तावर ओफ हेल्थ, वेल्थ, हैपिनेस, तो कितना नशा होना चाहिए, बाप हमको बेहद का वर्सा द जितना तुम नजदीक आते जाएंगे, उतनी आफते भी आती जाएंगी, जाड की व्रधी भी होनी है, जाड कच्चे हैं तो जट तुफान लगने से जड जाते हैं, या तो होना ही है, तुम्हारा एम अबजेक्ट का चित्र सामने खड़ा है, तुम और कोई चित्र नहीं र रखते हैं, ज्यान मार्ग में है एक, सोभी नालेश बुद्धी में है, बाकी बिंदी का चित्र क्यानिक का लेंगे, आत्मा तो सितारा है न, यह भी समझने की बाते हैं, आत्मा को तो इन आखों से देख नहीं सकते, बहुत कहते हैं बाबा, हमको सक्षतकार हो, देखे, परंतु देखने से मालिक थोड़ेई बनेंगे, मनुष्य कहते हैं, फलाना स्वर्ग पधारा, परंतु स्वर्ग है कहां, जानते थोड़ेई हैं, जो आत्मा इस्वर्ग में गई हैं, वही कहती हैं, आत्मा को तो सब याद रहता है न, अब तुमको उचे ते उच बाप पढ़ा रहे हैं, जिससे तुम उचे से उचा पद पा रहे हो, नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार, नर से नरायन जरूर बनेंगे, यहाजो शानती मांगते हैं, तुम्हारा काम है उन्हे समझाना, कई समझते भी हैं, कि यहाँ एक्योरेट कहते हैं, वह समय भी लिखा हुआ है, कुमारियो द्वारा बिश्म पिता महा, आधिको ज्यान के बाण मारे, बाकी ऐसे नहीं, अर्जुन ने बाण मारा, गंगा निकली, ऐसी ऐसी बाते सुनकर कह देते हैं, यहाँ से गंगा निकल आई, गव मुख भी बनाया है, अभी तुम बच्चे देखत हो, तुम्हारा यादगार भी खड़ा है, वह जड़ देलवाडा, यहाँ है चैतन्या, उसमें उपर वैकुंठ दिखाया है, नीचे तपश्या कर रहे हैं, उपर राजाई के चित्र है, इसलिए मनुष्य समझते हैं, स्वर्ग उपर है, बाम्स बनाने वाले खुद भी सम मचते हैं, यहाँ हमारे ही विनाश के लिए हैं, कहते हैं, ऐसे करेंगे, तो जरूर विनाश होगा, लिखा भी हुआ है, महाभारी लडाई में ऐसे हुआ था, सब खत्म हुए थे, सत्युग में है ही एक धर्म, तो जरूर बाकी सब खत्म हो जाएंगे, यहाँ भी बच्च जानते हैं, भक्ती करते करते, नीचे उतरते ही आते हैं, ड्रामा प्लेन अनुसार, वास्तों में यहां कोई आशिर्वाद आधिकी बात नहीं है, जो ड्रामा में बना हुआ है, वही होता है, कुछ ऐसी बात हो जाती है, तो मनुष्य कह देते हैं, जो इश्वर की इच्छा, तुम ऐसे नहीं कहेंगे, तुम तो कहते हो भावी ड्रामा की, तुम इश्वर की भावी नहीं कहेंगे, इश्वर का भी ड्रामा में पार्थ है, स्रिस्टी चक्र कैसे फिरता है, यह भी बाप ही समझा सकते हैं, नौलेश्वुल भी बाप है, मनुष्य समझते हैं, वह सब हमको मिलेगा, बाप थोड़ेई बैठ दंद देंगे, यह आटोमाटिक बना बनाया ड्रामा है, जो चलता रहता है, इनके आदी मद्य अंद का राज बाप ही समझाते हैं, तुम फिर औरों को समझाते हो, अब बाप कहते हैं बच्चे, तुमारी अवस्था ऐसी हो, जो पिछ में कुछ भी याद ना आए, अपने को आतमा समझे, इसको कहा जाता है करमातीत अवस्था, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चु प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉनिंग, रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्थे, रूहानी ब जावा को याद प्यार, गुद मॉनिंग और नमस्थे, धार्ना के लिए मुख्य सार, पहरी पॉइंट, स्कॉलर्शिप लेने के लिए अच्छी तरह से पुर्शाट करो, टीचर बन, औरों को राज योग सिखाओ, गाइड बन, सबको घर का रास्ता दिखाने के सेवा करो दूसरी पॉइंट, सर्व शक्तिमान बाप की याद से अपने बैटरी चार्ज करनी है, बाप से प्रतिग्या करने के बाद कभी काम की चोट नहीं खानी है, वर्दान, हजुर को सदा यसाथ रख, कंबाइंड स्वरुप का नुभव करने वाले, विशेश पाट धारी भव विस्तार है, बच्चे जब दिल से कहते हैं, बाबा तो दिलाराम हाजिर हो जाता है, इसलिए कहते हैं, हजुर हाजिर है, और विशेश आत्माई तो है ही कंबाइन लोग कहते हैं येदर देखते हैं उदर तू ही तू है और बच्चे कहते हैं हम जो भी करते हैं जहां भी जाते हैं बाप साथ ही है कहा जाता है करन करावन हार तो करन हार और करावन हार कमबाइंड हो गया इस मुरती में रहकर पार्ट बजाने वाले विशेश पार्ट धारी बन जाते हैं स्लोगन स्वयम को इस पुरानी दुन्या में गिस्ट समझ कर रहो तो पुराने संस्कारों और संकल्पों को गेट आउट कर सकेंगे ब्रम्ह बाप समान बनने के लिए विशेश पुरुशार्थ समय प्रमाण अब ब्रम्ह बाप समान सदा अचल अडोल सर्व खजानों से संपन बनो थोड़ा भी डगमग हुए तो सर्व खजानों का अनुभव नहीं होगा बाप द्वारा कितने खजाने मिले हैं उन खजानों को सदा कायम रखने का सादन है सदा अचल अडोल रहना अचल रहने से सदा ही खुशी की अनुभूती होती रहेगी Om Shanti